आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं 15 दिसंबर से होने वाले रेलवे भर्ती परीक्षा का एडमिट कार्ड कब जारी होगा, एग्जाम सेंटर कहाँ दिए जाएंगे और सबसे महत्वपूर्ण बात, आपने फॉर्म भरते वक्त जिस आरआरबी का चयन किया था आपकी नियुक्ति उस आरआरबी में नहीं बल्कि ऑल इंडिया कहीं भी आपकी नियुक्ति की जा सकती है। खबर जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये खबर पूर्वोत्तर रेलवे से प्रकाशित की गई है। गोरखपुर डिवीजन पूर्वोत्तर रेलवे में इक्यावन सौ छियानवे पदों पर होगी भर्ती, परीक्षाएं 15 दिसंबर से। ग्रुप सी में बारह सौ उनासी एवं ग्रुप डी में उनचालीस सौ सत्रह पदों पर होगी भर्ती। रेलवे बोर्ड देश भर में एक साथ कई चरणों में कराएगा ऑनलाइन परीक्षाएं। Gorakhpur railway board group C एवं ग्रुप डी की परीक्षाएं 15 दिसंबर से कराएगा। इसमें पूर्वोत्तर रेलवे में कुल इक्यावन सौ छियानवे पदों पर नियुक्ति के लिए अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। ग्रुप सी के बारह सौ उनासी और ग्रुप डी में उनचालीस सौ सत्रह पद स्वीकृत हैं। रेलवे भर्ती बोर्ड देश भर में एक साथ कई चरणों में ऑनलाइन परीक्षाएं कराएगा। अभ्यर्थी के आवेदनों की छंटनी शुरू कर दी गई है। दिसंबर के प्रथम सप्ताह से प्रवेश पत्र डाउनलोड होने लगेंगे। तो दिसंबर के प्रथम सप्ताह से प्रवेश पत्र डाउनलोड होने लगेंगे। रेलवे ने देश भर में ग्रुप सी एवं ग्रुप डी के लिए रिक्त 1.40 लाख पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू की है। अभ्यर्थियों की ओर से आवेदन भरे जा चुके हैं, लेकिन कोविड के चलते छह महीने से भर्ती प्रक्रिया ठप थी। पिछले दिनों रेल मंत्री पीयूष गोयल ने ट्वीट कर परीक्षा की तिथि की जानकारी दी। पूर्वोत्तर रेलवे में गार्ड, क्लर्क, ट्रैकमैन, पॉइंट्समैन आदि पदों पर भर्ती की जाएगी। रेलवे के जानकारों के मुताबिक भर्ती को लेकर बहुत ज़्यादा अभ्यर्थी ने आवेदन किया है। पिछले दो महीने से आवेदनों की जांच पड़ताल का काम चल रहा है। इसके अलावा चयनित अभ्यर्थियों की तैनाती किसी भी रेलवे जोन में हो सकती है। तो यहाँ सबसे महत्वपूर्ण बातें लिखी गई है कि इसके अलावा चयनित अभ्यर्थियों की तैनाती किसी भी रेलवे जोन में हो सकती है। इस बार नियुक्ति की प्रक्रिया जोन के अनुसार न कराकर केंद्रीकृत कराई गई है। तो इस बार नियुक्ति की प्रक्रिया जोन वाइज न होकर केंद्रीकृत कराई जाएगी। इसलिए चयन के बाद रेलवे भर्ती बोर्ड जगह निर्धारित करेगा। इसलिए जिस भी अभ्यर्थियों का चयन होगा उसके बाद रेलवे बोर्ड निर्धारित करेगा कि उस अभ्यर्थियों की नियुक्ति कहाँ की जाए। अब बात करते हैं आपका एग्जाम सेंटर कहाँ रहने वाला है। गोरखपुर आरआरबी निर्धारित करेगा परीक्षा केंद्र। पूर्वोत्तर रेलवे में परीक्षा केंद्र के संबंध में केंद्र निर्धारण गोरखपुर रेलवे भर्ती बोर्ड करेगा। रेलवे भर्ती बोर्ड से अभ्यर्थियों की संख्या भेजी जाएगी। कोविड के नियमों का पालन करते हुए ऑनलाइन परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे। तो इस बार कोविड 19 के कारण आपका एग्जाम सेंटर आपके राज्य के किसी शहर में दिया जा सकता है। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब तथा वीडियो को लाइक जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।